तो दोस्तों, आप लोग खबरों में सुने होंगे कि किस तरीके से कुछ ही महीनों के अंदर भारत के द्वारा निर्माण किया हुआ तीन अलग अलग Dhruv helicopter हादसे का शिकार बन चुका है, जिनमें एक हेलीकॉप्टर तो हाल ही में ही कश्मीर में क्रैश हुआ था, जो कि इंडियन आर्मी का था, जबकि इसके अलावा इंडियन नेवी का और इंडियन कोस्ट गार्ड का भी एक एक हेलीकॉप्टर मार्च महीने में क्रैश हो चुका है। दोस्तों, Dhruv हेलीकॉप्टरों के इस तरीके के क्रैश के बाद अब खतरा light combat helicopter मतलब प्रचंड हेलीकॉप्टर के फ्लीट के ऊपर भी है। और दोस्तों, इस तरीके के खतरे को देखते हुए कुछ रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स और इंडियन आर्मी के तरफ से अपने light combat helicopter के फ्लीट को भी टेम्पररीली Grounded किया गया है। दोस्तों, कुछ मीडिया रिपोर्टों में बताया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स और इंडियन आर्मी के तरफ से एक प्रिकॉशनरी मेजर के तहत अपने बेड़े के light combat helicopter को Grounded किया गया है और वो भी टेम्पररीली। और ये दोस्तों संपूर्ण रूप से इसीलिए किया गया क्योंकि कुछ ही दिनों के अंदर तीन Dhruv helicopter crash हो गया। दोस्तों, ये जो तीन अलग अलग Dhruv helicopter कुछ ही महीनों के अंदर हादसे का शिकार बना है, इसे लेके तो अब तक डिटेल जानकारी नहीं आया है कि इसके पीछे कारण क्या है, लेकिन जो प्राइमरी रिपोर्ट आया है उसके मुताबिक हेलीकॉप्टरों के जो कंट्रोल रॉड है उसमें कुछ खराबी होने के कारण इन हेलीकॉप्टरों को हादसे का शिकार बनना पड़ा। और दोस्तों, ये जो कंट्रोल रॉड है इस तरीके के कई सारे इक्विपमेंट light combat हेलीकॉप्टरों के डेवलपमेंट के दरमियान Dhruv हेलीकॉप्टरों से भी लिया गया है। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Dhruv हेलीकॉप्टरों के डेवलपमेंट के बाद Dhruv हेलीकॉप्टरों के बेस पे ही light combat helicopter prachand का डेवलपमेंट हुआ है और इसी कारण अब प्रचंड हेलीकॉप्टरों को भी Dhruv हेलीकॉप्टरों के क्रैश के बाद Grounded करना पड़ रहा है। हालांकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो अब तक बहुत बड़े संख्या में लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टरों को इंडियन आर्मी या इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में शामिल नहीं किया गया है। इवन इसके प्रोडक्शन वेरिएंटों को भी अब तक बेड़े में शामिल नहीं किया गया और केवल मात्र इसके लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन वेरिएंटों को ही आर्मी और एयरफोर्स के द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पिछले साल ही इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स के द्वारा करीबन पंद्रह ऐसे लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन के लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टरों को खरीदने को लेकर ऑर्डर दिया गया है, जिनमें से दस हेलीकॉप्टर इंडियन एयरफोर्स के लिए होगा, जबकि बाकी के पांच हेलीकॉप्टर इंडियन आर्मी के लिए होगा। और दोस्तों, कुछ महीने पहले ही के ही रिपोर्ट में दावा किया गया कि दस एयरफोर्स के हेलीकॉप्टरों में से अब तक केवल मात्र पांच हेलीकॉप्टरों का ही डिलीवरी संभव हो पाया, जबकि पांच आर्मी के हेलीकॉप्टरों में से कम से कम तीन आर्मी के light combat helicopter prachand का डिलीवरी हो चुका है। मतलब अभी भी करीब करीब सात हेलीकॉप्टरों के डिलीवरी होना बाकी है। हालांकि आपके जानकारी के लिए बता दूं, काफी बड़े संख्या में ऐसे हेलीकॉप्टरों को खरीदने का इरादा है, जिनमें बताया जा रहा है कि आर्मी कम से कम पचानवे ऐसे हेलीकॉप्टर खरीदेगा और एयरफोर्स कम से कम पैंसठ ऐसे हेलीकॉप्टर खरीदेगा। मतलब कुल मिला के एक सौ साठ से अधिक हेलीकॉप्टरों का ऑर्डर का संभावनाएं हैं। और दोस्तों, यही एक चिंता का कारण बन रहा है, क्योंकि अगर जल्द ही ये जो प्रॉब्लम है इसे सॉर्ट आउट नहीं किया जाता है तो एयरक्राफ्टों के अतिरिक्त डिलीवरी और अतिरिक्त ऑर्डर भी डिले हो सकता है। दोस्तों, ये जो Dhruv helicopter का क्रैश का खबर आया है, इसमें बताया जा रहा है कि जो आखिरी क्रैश था वो आर्मी के हेलीकॉप्टर को लेके था और क्रैश से कुछ देर पहले पायलट के तरफ से ये भी जानकारी दिया गया कि कुछ खराबी है और पायलट के तरफ से इसे लैंड करने का भी प्रयास किया गया था। लेकिन दोस्तों, जब ये हेलीकॉप्टर उड़ान भर रहा था तब आसपास में लैंड करने के लिए ऐसा कोई समतल भूमि नहीं था, जिस कारण लैंडिंग के प्रयास के दरमियान एक हार्ड लैंड हुआ और ये बड़ा हादसा हुआ। जबकि नेवी के हेलीकॉप्टर को लेकर दावा ये किया जा रहा है कि उड़ान भरने के दरमियान अचानक से हेलीकॉप्टर अपना पावर खो देता है और उसके बाद लगातार ऑल्टीट्यूड खोने के साथ साथ ये ये पानी के अंदर जाके क्रैश हो जाता है। कोस्ट गार्ड के हेलीकॉप्टर जो क्रैश हुआ था वो असल में इन हेलीकॉप्टरों में से सबसे नया नवेला हेलीकॉप्टर था, जिसे कि Dhruv मार्क फोर हेलीकॉप्टर भी कहा जाता है। और इस तरीके के क्रैश एक बहुत बड़ा चिंता का विषय बना हुआ है और लगातार दोस्तों ये जो क्रैश है इसे विदेशी मीडिया की तरफ से भी हाईलाइट किया जा रहा है ताकि भारत के हथियारों को और डिमांड किया जा सके। हालांकि दोस्तों इसे अगर जल्द से जल्द सॉल्व नहीं किया जा सका तो ये खाली भारत के लिए मुश्किल का कारण नहीं बनेगा, क्योंकि light combat helicopter prachand को भारत एक्सपोर्ट भी करना चाहता है। रिपोर्ट के मुताबिक कई सारे देश इन हेलीकॉप्टरों को खरीदने को लेकर बातचीत भी कर रहा है और दोस्तों इस दरमियान अगर हेलीकॉप्टर के सभी इश्यूज को सॉल्व नहीं किया जा सका और तय समय पे हेलीकॉप्टरों को फिर से एयरवर्दी नहीं किया जा सका तो एक बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ सकता है और संपूर्ण जो हेलीकॉप्टरों के एक्सपोर्ट को लेकर भारत आशा कर रहा है उसके ऊपर पानी फिर सकता है। फिलहाल दोस्तों हेलीकॉप्टरों को एक प्रिकॉशनरी मेजर के तहत टेम्पररी Grounded किया गया है, मतलब कुछ ही दिनों के अंदर फिर से ये हेलीकॉप्टर एयरवर्दी हो जाएगा और फिर से उड़ान भरना शुरू कर देगा। और माना जा रहा है कि कुछ ही हफ्तों के अंदर ये जो इश्यूज था, मतलब किस कारण की वजह से हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ, उसे भी जांच लिया जाएगा और उसे भी सॉल्व किया जाएगा।